डिस्कस कर लेते हैं Global Hunger Index के बारे में। पहली बात तो ये समझो कि आखिर ये इंडेक्स रिलीज कौन करता है, तो इसको रिलीज किया जाता है by Concern Worldwide and and Welthungerhilfe. Actual में क्या है ना, ये दोनों यूरोपियन हमें ऑर्गेनाइजेशन हमें देखने को मिलती हैं। जैसे आप देख पाओगे वेल्ट हंगर हेल्प क्या है, एक तरह की यहाँ पे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन आपको जर्मनी में देखने को मिल जाएगी। उसी तरह से कंसर्न वर्ल्ड वाइड भी दुनिया भर में काम करती है ताकि जो hunger है, इस तरह की चीज़ें हैं, वो दुनिया भर से हटाई जा पाए। अब देखो, अगर आप नोटिस करोगे ना तो India का रैंक इस बार काफ़ी ख़राब आया है, 111 रैंक आया है India का out of 125 countries in hunger index. पहले थोड़ा ना इसकी methodology को समझने की कोशिश करते हैं। देखो कुछ टर्म्स हैं जो आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। पहले टर्म है जैसे अंडर नरिशमेंट। अगर आप देखोगे कि कितना एक शेयर ऑफ पॉपुलेशन जिनकी कैलोरी इनटेक कम है, ठीक है ना, कुछ एक अच्छी डेवलपमेंट के लिए कुछ आपको कैलोरीज चाहिए होंगी, तो अगर आपको कैलोरीज उतनी नहीं मिल रही तो कहीं ना कहीं आप अंडर नरिश्ड हो, ठीक है ना। उसी तरह से एक टर्म आती है चाइल्ड स्टंटिंग। चाइल्ड मतलब बच्चे, वो तो आप समझ गए। स्टंटिंग का मतलब क्या होता है? स्टंटिंग का मतलब होता है अगर आपकी हाइट कम है और आपकी एज ज़्यादा है, ठीक है। ये पाँच साल तक के बच्चों के लिए चेक किया जाता है। मान लो एक एग्जांपल बताता हूँ, मान लो एक चार साल का बच्चा है पर उसकी लेट से हाइट सिर्फ you know दो फीट ही है, या जितनी भी मतलब नॉर्मल होती है उससे काफ़ी कम है, तब उसको बोल देंगे हम चाइल्ड स्टंटिंग हो रखी है। उसी तरह से चाइल्ड वेस्टिंग क्या देखी जाती है कि पाँच साल के बच्चों के अंदर अगर उनका उनकी हाइट तो बढ़ रही है पर कहीं ना कहीं उनका जो वेट है ना वो वेट कम है, मतलब वो बहुत ही मतलब उसकी हाइट ज़्यादा है पर कहीं ना कहीं उसका भार नहीं बढ़ रहा, उसकी वेट नहीं बढ़ रहा, तो उसको बोलते हैं चाइल्ड वेस्टिंग। उसी तरह से चाइल्ड मोर्टेलिटी चेक करी जाती है, जहाँ पर हम देखते हैं कि पाँच साल से पहले कितने बच्चों की कहीं ना कहीं हमें डेथ देखने को मिल जाती है, तो यहाँ पर चाइल्ड मोर्टेलिटी को यहाँ पे इंक्लूड किया जाता है। तो इस तरह से क्या होता है ना, अंडर नरिशमेंट हो गया, child stunting, child wasting and child mortality, इनके बेसिस के ऊपर आपको पता लगता रहता है कि कहीं ना कहीं कितने बच्चों को मतलब या कितने यहाँ पर बच्चों को कितना इश्यूज आ रहे हैं एंड कहीं ना कहीं ओवरऑल पॉपुलेशन। तो ध्यान रखने वाली बात यह है, अंडर नरिशमेंट के अंदर हम पूरी पॉपुलेशन को देखते हैं, स्टंटिंग वेस्टिंग के अंदर हम हम सिर्फ चिल्ड्रन को देखते हैं, मोर्टेलिटी किसकी देखी जाती है, सिर्फ और सिर्फ बच्चों की। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। बाकी आप जानते हो 2030 तक हमारा गोल है जीरो hunger को अचीव करना, एस डी जी टू जो हम अचीव करना चाहते हैं, तो वहाँ पर भी ये सारी चीज़ें कैप्चर करने में हमें हेल्प करती हैं। अब होता पता क्या है, ओवरऑल जो Global Hunger Index का स्कोर कैलकुलेट होता है उसमें वन थर्ड वेटेज दी जाती है किसको, अंडर नरिशमेंट को, वन सिक्स्थ वेटेज दी जाती है चाइल्ड स्टंटिंग को, वन सिक्स्थ वेटेज दी जाती है चाइल्ड वेस्टिंग को एंड वन थर्ड वेटेज दी जाती है आपकी चाइल्ड मोर्टेलिटी को। सबको कंबाइन करके आपका Global Hunger Index का स्कोर आता है। फिर उसको ना अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है कि अगर मान लो वो स्कोर आपका दस से कम है या नाइन पॉइंट नाइन से कम है तो उसको बोलते हैं लो, दस से उन्नीस पॉइंट नाइन यहाँ तक है इसको बोलते हैं मॉडरेट, बीस से लेके थर्टी फोर पॉइंट नाइन तक है इसको बोलते हैं सीरियस, थर्टी फाइव से फोर्टी नाइन पॉइंट नाइन को बोलते हैं alarming and greater than fifty extremely alarming. अब India के केस में ना जब सारी चीज़ों को ऐड किया गया तो India आता है यहाँ पर, यहाँ पर मतलब सीरियस वाली कैटेगरी के अंदर। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है, कल को वो कह देंगे कि India अलार्मिंग कैटेगरी में है, answer is no, India serious category के अंदर है।
चलो सर ये बात तो समझ आई, पर एक्चुअल में इंडिया में फिर क्या इश्यूज क्या आ रहे हैं, कहीं ना कहीं क्या दिक्कतें हैं, और सरकार ने इसको रिजेक्ट कर दिया कल ही रात में ही, ऐसा क्या हो गया? देखो मैं थोड़ा सा आपको ना समझाने की कोशिश करता हूँ। पहली बात तो ना हमारी जैसे ministry of women and child development है, वो मेजरली ये सारी चीज़ें देखती हैं, बच्चों के रिगार्डिंग हो गया, बाकी और चीज़ें भी इसके द्वारा देखी जाती हैं। इन्होंने बोला कि भैया ये जो Global Hunger Index है ना, कहीं ना कहीं भारत की इमेज को ख़राब करने की कोशिश कर रहा है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर मतलब क्यों ख़राब कर रहा है, या रेदर I should say कि क्या दिक्कतें आ रही हैं मतलब इस रिपोर्ट के अंदर, क्योंकि एक्चुअल में अगर आप नोटिस करोगे ना, मैं आपको एक थोड़ा सा अगर एक फैक्ट बताऊं, फैक्ट बेसिकली ये है कि यहाँ पर आप एक सेकेंड, यहाँ पर आप नोटिस करना कि Afghanistan हो गया, Haiti हो गया, और बस 12 और कंट्रीज, मतलब 12 और 2 14, टोटल 14 ही और कंट्रीज है जो इंडिया के बाद में है, क्योंकि इंडिया का रैंक देखो कितना 111 है। इवन आप नोटिस करोगे ना, आपका जैसे पाकिस्तान हो गया, आपका बांग्लादेश हो गया, नेपाल हो गया, श्रीलंका हो गया, इनका रैंक इंडिया से बेहतर है। हाँ जी बिल्कुल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका ये भारत से बेटर परफॉर्म कर रही हैं as per Global Hunger Index. तो सरकार को तो देखो लगना ही है कि भाई इतना भी क्या हो गया, ठीक है ना। तो एक्चुअल में ना कुछ इन्होंने कारण दिए हैं कि क्यों ये जो Global Hunger Index जिस हिसाब से कैलकुलेट करता है चीज़ें वो ठीक नहीं है। पहला तो आप एक बात ये समझो कि जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमने जो चार पैरामीटर्स लिए, ये वाले जो चार पैरामीटर्स थे, इसमें पता क्या किया, तीन पैरामीटर आप नोटिस करो, स्टंटिंग, वेस्टिंग और मोर्टेलिटी, ये बच्चों के लिए इन्होंने देखा। अब कोई चीज़ अगर बच्चों में एग्जिस्ट करती है, क्या वो चीज़ पूरी पॉपुलेशन में एग्जिस्ट कर रही है? क्या आप बच्चों की हंगर को देख के ये बोल दोगे कि पूरी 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 पॉपुलेशन को हंगर है? ऐसा यहाँ पे मैं नहीं बोल रहा, ये ministry of women and child development ने बोला है। तो कह रहे हैं कि आप सिर्फ बच्चों को देख रहे हो, सिर्फ बच्चों का एक परसेप्शन लेके आप पूरी पॉपुलेशन को कैप्चर करने की कोशिश कर रहे हो, जो कि अपने आप में बहुत ही गलत है। सिर्फ बच्चों की हेल्थ ये नहीं बता सकती कि पूरी पॉपुलेशन की हेल्थ क्या है, ऐसा ministry of women and child development ने बोला है, ठीक है। ऊपर से एक्चुअल में क्या होता है ना, यहाँ पर हर चीज़ के लिए कुछ ना कुछ डेटा चाहिए कि अंडर नरिशमेंट के लिए डेटा कुछ कलेक्ट किया, कुछ इसके लिए, कुछ इसके लिए, कुछ कुछ डेटा तो देखो मिनिस्ट्री से लिया जाता है, पर कुछ डेटा ऐसा होता है जैसे for example food and agriculture organisation हो गया, आपका वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हो गया, इस तरह की अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन से डेटा लिया जाता है। अब यहाँ पर ना जो अंडर नरिशमेंट वाला जो डेटा है, जहाँ पे ये वाला चाइल्ड जो पूरी पॉपुलेशन का अंडर नरिशमेंट वाला डेटा, यहाँ पर पता क्या होता है, एक ओपिनियन पोल लिया जाता है। कितने लोगों का? लगभग 3000 लोगों का। अब 3000 लोगों का ओपिनियन पोल लिया, वो लोग हो सकता है अंडर नरिश्ड आए। अब आपने सोच लिया कि पूरी की पूरी पॉपुलेशन अंडर नरिश्ड है, तो ये गड़बड़ घोटाला है, ये methodology आपकी ठीक नहीं है। ऐसा फिर से मैं बता रहा हूँ, मैं नहीं बोल रहा, ऐसा ministry of women and child development ने बोला है, ठीक है। तो और भी इन्होंने इस तरह की कुछ चीज़ें बताई हैं। ऊपर से इन्होंने ये भी कहा है जैसे स्टंटिंग हो गया, वेस्टिंग हो गया, ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं बहुत सारी और चीज़ों के ऊपर। स्टंटिंग वेस्टिंग के लिए आपका सैनिटेशन हो गया, जेनेटिक्स हो गया, इन्वायरमेंट वहाँ का कैसा है, इनका hunger के साथ क्या लेना देना, ऐसा ministry of women and child development ने बोला है। तो ये भी देखो इस तरह के कुछ रीजंस दिए जा रहे हैं। अब मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ कि ये रीजंस जस्टिफाइड हैं या नहीं है, बट पॉइंट था कि हमारी सरकार ने इसको पूरी तरह से यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया है कि ये भारत की इमेज को यहाँ पे टार्निश कर रहा है, ठीक है ना। तो भारत का जो स्कोर आया है कितना आया है, 28.7 आया है। तो इस वजह से कौन सी कैटेगरी में आ गया, ये सीरियस कैटेगरी में आ गया। और ऐसा पहली बार नहीं है कि भारत ने इस रिपोर्ट को रिजेक्ट किया है, पिछले तीन साल से इंडिया की परफॉर्मेंस काफ़ी खराब रही है और लगातार तीसरे साल हमने बोल दिया कि इनकी methodology यहाँ पे ठीक नहीं है। जीरो का स्कोर होता है नो hunger, हंड्रेड का मतलब होता है मतलब कि काफ़ी खराब सिचुएशन है, जो कि मैंने आपको उस डायग्राम के अंदर बताया भी था। ये इनके जो रीजंस हैं मैंने यहाँ पे आपके लिए लिख भी दिए हैं, आप चाहो तो इनको पढ़ भी सकते हो। पर मेजरली ना हमें इंपॉर्टेंट जानना था ये चारों पैरामीटर्स के बारे में, ये कैटेगरीज कैसे होती हैं एंड साथ ही साथ कौन इसको रिलीज करता है, वो हमें अच्छे से समझ आ गया है। बाकी आप डेफिनेटली अपना एनालिसिस, इसके पॉजिटिव्स, इसके नेगेटिव्स, आप डेफिनेटली उसको देख भी पाओगे, जो कि मैंने थोड़ा डिस्कस भी कर दिए। दो चीज़ें यहाँ पे और भी डिस्कस्ड हैं, इनका आप टर्म्स का मतलब समझना। जैसे एक होता है अंडर न्यूट्रिशन, एक होता है माल न्यूट्रिशन। अंडर न्यूट्रिशन इनके हिसाब से, ठीक है ना, हमने बात करी ना यहाँ पे अंडर नरिशमेंट की, तो यहाँ पे अंडर न्यूट्रिशन वगैरह का क्या अर्थ है? यहाँ पर अंडर न्यूट्रिशन का मतलब ना सिर्फ ये नहीं है कि कैलोरीज सिर्फ आप देखो कि अच्छा एक बंदे को पांच रोटियां मिल रही हैं तो बंदा ठीक है, नहीं, यहाँ पर अंडर न्यूट्रिशन का मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं कि भैया उसको प्रॉपर प्रोटीन्स, उसको प्रॉपर विटामिन, उसको मिनरल्स मिल रहे हैं नहीं मिल रहे। और एक्चुअल में ना यहाँ पर इन्होंने थोड़ा कह लो कि इंडिया को थोड़ा, मतलब मैं क्रिटिसाइज तो नहीं बोलूंगा, पर इंडिया के बारे में जो चीज़ें हैं ना वो देखने को मिलती हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल इंडिया में शायद लोगों को खाना मिल रहा है, पर कहीं ना कहीं उनको अच्छे प्रोटीन्स, अच्छी विटामिन, अच्छे मिनरल्स, ये सारी चीज़ें नहीं मिल रही। एंड कहीं ना कहीं ये भी एक कारण बना है कि अगर आप देखोगे इंडिया का रैंक खराब है, ठीक है ना। मैं मानता हूँ कि चलो ठीक है, कुछ कारणों की वजह से इंडिया का यहाँ पे you know कि इंडिया को उन्होंने गलत इमेज में हो सकता है दिखाया हो, पर कुछ कारणों से हम सीख भी तो सकते हैं कि इंडिया में लोगों को खाना ज़रूर मिल रहा है, पर कहीं ना कहीं अच्छी चीज़ें और नहीं मिल रही, अच्छा न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा, अच्छे मिनरल्स, अच्छी विटामिन, वो सब नहीं मिल रहे। तो इस वजह से अंडर न्यूट्रिशन इंडिया में एग्जिस्ट करता है। दूसरा इन्होंने वर्ड यूज़ किया यहाँ पे माल न्यूट्रिशन का। माल न्यूट्रिशन कई बार हमें लगता है कि अंडर न्यूट्रिशन की बात हो रही है, पर नहीं, अंडर न्यूट्रिशन तो है ही है, उसके साथ साथ ओवर न्यूट्रिशन भी है कि भाई आपको ज़रूरत से ज़्यादा खाना मिल रहा है, पर जो खाना मिल रहा है उसमें अच्छी क्वालिटी का खाना नहीं है, या फिर कहीं ना कहीं माइक्रो न्यूट्रिएंट्स नहीं है। तो कई बार पता क्या होता है कि लोग खाते रहते हैं पर उनकी ओबेसिटी आ जाती है, उनका ओवरवेट आ जाता है, कुछ डिजीजेज आ जाती हैं, हार्ट वगैरह की डिजीज आ जाती हैं, पर कहीं ना कहीं प्रॉपर उनकी जो प्रॉपर हेल्थ होनी चाहिए ना वो अचीव नहीं कर पाते। तो इसको बोलते हैं माल न्यूट्रिशन। I hope एक टॉपिक काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव हमने डिस्कस किया, तो एक आइडिया आपको यहाँ पे लग गया होगा।